ये भी भाजपा के सरकार में और डबल इंजन की सरकार में ऐसा हो रहा है, तो हमें तो बड़ा शर्मिंदा हमें होना पड़ रहा है।
कि ऐसे अपराधियों का एनकाउंटर करें, चाहे कुछ भी करें, हमें अपना प्रदेश अपराध मुक्त चाहिए।
उस परिवार के साथ कुछ घटना घट के कौन जिम्मेदार देगा? माननीय मुख्यमंत्री जी देंगे क्या यहाँ के प्रशासन अधिकारी देंगे?
इसमें एक परसेप्शन लोगों का रहता है और नेताओं का रहता है कि दो करोड़ पुलिस के, दो करोड़ डकैत के और एक करोड़ व्यापारी का। तो हम कहना चाहते हैं अगर शत प्रतिशत रिकवरी नहीं हुई तो हम ये आंदोलन को यहीं तक सीमित नहीं रखेंगे।
लूट का खुलासा जल्द करो, जल्द करो, जल्द करो।
नमस्कार, मेरा नाम है आशीष शर्मा, आप देख रहे हैं the Newswala network. अभी हम खड़े हैं Haridwar में रानीपुर मोड़ पे। पिछले कुछ दिन पहले यहाँ पे डकैती हुई थी जिसका खुलासा अब तक नहीं हुआ है। व्यापार व्यापारियों में रोष है, आप देख सकते हैं आक्रोश है। अभी मांग की जा रही है कि जल्द से जल्द खुलासा किया जाए। और आप देख सकते हैं पूरा संत समाज, व्यापारी वर्ग जो है एकजुट होकर पूरा प्रदर्शन कर रहा है। अभी रोष का माहौल है। बात कर लेते हैं अभी क्या कहना है व्यापारियों का, जिससे कि भविष्य में ऐसी घटनाएं ना हो। महाराज जी, साधु साधु समाज भी यहाँ पे व्यापारियों के साथ है, तो किसका फेलियर मानते हैं यहाँ पे?
देखिए, दुर्भाग्य के साथ मैं कहूँगा कि Haridwar में सात दिन से डकैती पड़ रही है। सात दिन पूर्व दिन में डेढ़ बजे खुलेआम और खुले बाजार के बीच में, और शासन क्या कर रहा है, प्रशासन क्या कर रहा है? जिन संतों को गंगा के तट पे आश्रम में रहकर साधना करने का उनका उत्तरदायित्व है, साधना के लिए घर छोड़ा, उनको रोड में उतरना पड़ रहा है। किसके लिए? व्यापारियों के लिए। Haridwar केवल व्यापारी अकेले नहीं है, Haridwar का संत समाज व्यापारी के साथ है। ये घटना केवल एक व्यापारी के साथ, श्री बालाजी ज्वेलर्स के साथ नहीं है, इस पूरा उत्तराखंड का एक घटना है, पूरा Haridwar का घटना है। और आज संत समाज भी महसूस कर रहा है कि हम भी असुरक्षित हैं, इसलिए हम Haridwar के एसएसपी को, एसपी को और उत्तराखंड सरकार को, धामी सरकार से निवेदन करते हैं कि 24 घंटे में इस मामले को खुलासा करे, अन्यथा संत समाज धरने में बैठेगा। इसका परिणाम फिर सरकार को देखना होगा। ये आवाज़ उत्तराखंड तक नहीं रहेगी, दिल्ली तक जाएगी, और अगर ऐसा करना पड़ा तो दिल्ली में लाल कटोरे में या इंडिया गेट में बैठकर धरना दिया जाएगा।
देवभूमि उत्तराखंड कहा जाता है, डबल इंजन की सरकार कहा जाता है, तो ऐसी घटनाओं से क्या सीख लेने की जरूरत है? पहले ही क्यों ना रोकथाम करी जाए।
अब तो मुझे लगता नहीं कि देवभूमि के नाम से हम कहें, यहाँ तो लगता है कि राक्षस भूमि होने जा रहा है। जिस प्रकार से आतंक बढ़ रहा है, जिस प्रकार से क्राइम बढ़ रहा है, यहाँ तो साधु संत क्या करेंगे, देवताएं क्या करेंगे? इस प्रकार से सरकार को जागना पड़ेगा। डबल इंजन की सरकार है, कहीं ना कहीं सरकार खा, खामोश होने का कारण मैं नहीं समझ रहा हूँ। इतना आवाज़ आप देख रहे हैं, सात दिन हो गया, रोज समाज के प्रत्येक व्यक्ति कभी धरने में, कभी मीटिंग में, कभी कुछ ना कुछ शासन प्रशासन के गुहार लगाने में निरंतर लगा हुआ है, और इसको देखते हुए सात दिन तक कोई परिणाम नहीं निकला, इसलिए आज संत समाज को आज रोड में उतरना पड़ा है। तो मुझे लगता है कि उत्तराखंड की भविष्य अगर इसी प्रकार से ठीक नहीं रहा तो धामी सरकार के खतरे में है, और धामी सरकार को जागना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश के तरह, योगी जी के तरह ठोस कदम लेके बदमाशों का खुलेआम एनकाउंटर करना चाहिए, तभी उत्तराखंड वास्तविकता हमारा देवभूमि कहलाएगा, सुरक्षित रहेगा।
धामी, धामी जी के विकल्प की बात करें तो किसको देखेंगे स्वामी जी?
देखिए, धाम ये तो सरकार का काम है। हमें उत्तराखंड में योगी जैसा सरकार चाहिए, योगी जैसा मुख्यमंत्री चाहिए।
कोई एक चेहरा।
बिल्कुल कोई देखिए, ये तो सर, सरकार का मामला है। अब हम तो चाहेंगे कि हम किसी संतों को बना दो, लेकिन ये तो अब पार्टी की बात है। लेकिन हम चाहते हैं कि अगर ये मामला यदि शांत नहीं हुआ तो इस मामले को देहरादून तो क्या, मुख्यमंत्री आवास तो क्या, हम दिल्ली में प्रधानमंत्री के आवास और राष्ट्रपति भवन तक हम इस मामले को लेके जाएंगे। क्योंकि अब उत्तराखंड शांति से नहीं बैठेगा, क्योंकि ये व्यापारी वर्ग आप देख रहे हैं, महात्मा साधु, Haridwar हम सबका है। Haridwar पूरे दुनिया से विश्व की राजधानी है Haridwar, पूरे विश्व के लोग अध्यात्म के लिए यहाँ आता है, शांति के लिए यहाँ आता है। लेकिन आप देख रहे हैं रोज कोई ना कोई घटना घट रहा है। जैसे कि कल रात को देखिए, बहादराबाद के पास मोटरसाइकिल कोई छीन लिया गया, गाड़ी में मार लिया गया, चेन खींच लिया जा रहा, आए दिन घटनाएं घट रही है। हमें रोज पूरे दुनिया से फोन आता है कि महाराज जी हम Haridwar कैसे आएँ, महाराज जी गंगा स्नान कैसे करें, वहाँ तो क्राइम बढ़ रहा है। तो इसका उत्तरदायित्व किसको है? प्रदेश की सरकार को है कि संतों के कि व्यापारियों का है? ये उत्तरदायित्व प्रदेश की सरकार के ऊपर जाता है। सरकार को जगना पड़ेगा और इसका जल्दी से जल्दी इसका जो है खुलासा करना पड़ेगा, अन्यथा Haridwar के एसपी को तत्काल ट्रांसफर कर लेना चाहिए।
स्वामी जी, दावा किया जाता है कि बीजेपी गवर्नमेंट कहती है गाय हमारी माता है, कांग्रेस को लेके कहा जाता है कि गाय कह रही है कि कांग्रेस से बचाओ, हरीश रावत से बचाओ, और गौकशी के मामले भी पिछले कुछ दिनों में देखा है बढ़े हैं, तो क्या कहना चाहेंगे?
मान्यवर, मैं यहाँ भाजपा कांग्रेस करने के लिए नहीं, हाँ भाजपा की नारा है कि गंगा हमारी माँ है, गौ हमारी माँ है, संत हमारे गुरु हैं, राष्ट्र हमारा मंदिर है, वो ठीक है, हम इस बात से समर्थन करते हैं। ये क्राइम का मामला है, हम सरकार से कहेंगे। और यहाँ भाजपा कांग्रेस किसी अन्य दल को न लेकर हम एकता के साथ में इस लड़ाई को लड़ें, क्योंकि हमारा प्रदेश हम सबका है। हम राजनीतिक न करके हम इस मामले के तह तक जाने का हम, अ, सरकार से भी और व्यापारियों से भी कहेंगे।
स्वामी जी, एक देखा गया है कल की घटना है, जो प्रकाश पांडे नाम के जो एक वो थे जेल में बंद थे, तो सदस्यता दे दी गई है, जूना अखाड़े से जुड़ाव एक महसूस कर रहे हैं, वो शामिल कर लिया गया, क्या कहना चाहेंगे?
मैंने, मैंने न्यूज़पेपर के माध्यम से तो पढ़ा, परंतु अभी जानकारी नहीं हुई है। जल्दी से जल्दी इसमें जानकारी होगी, जानकारी लिया जाएगा। अगर ऐसा हो तो घोर निंदा किया जाएगा, चाहे वो कुछ भी कोई भी संस्था हो, इसमें घोर निंदा किया जाएगी। ऐसा इसी प्रकार का कृत्य Haridwar में उचित नहीं है, अखाड़ाओं में संतों में ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं निवेदन करना चाहूँगा कि अभी-अभी कुछ संतों को भी दो तीन दिन से धमकियां मिल रही है, तो कहीं ना कहीं क्राइम बढ़ रहा है और हम ही क्राइम दे रहे हैं, इस प्रकार का मतलब है।
किसके द्वारा धमकी दी जा रही है?
स-, असामाजिक तत्वों के द्वारा आ, कभी गुप्त फोन आ रहे हैं, कभी व्हाट्सएप में मैसेज आ रहे हैं कि हम ऐसा नहीं तो ऐसा कर देंगे। तो ये असामाजिक तत्वों के लोग जो है समाज को इस प्रकार से, हम संतों को, देखिए हमारा काम साधना करना, समाज को सुधारना है, और हमें आज अगर रोड में खड़ा होना पड़ा तो दुर्भाग्य, वो भी भाजपा के सरकार में।
ये भी भाजपा के सरकार में और डबल इंजन की सरकार में ऐसा हो रहा है, तो हमें तो बड़ा शर्मिंदा हमें होना पड़ रहा है और इस प्रकार के कृत्य नहीं होना चाहिए। दूसरी बात मैं कहूँगा, जो भी साधु संत या किसी के प्रति भी अगर धमकी हो रहा है, धमकी दिया जा रहा है,
स्वामी जी किस संदर्भ में धमकी है, क्या मांग है जो धमकी दे रहे हैं?
भाई आप समाज में, आप समाज के बारे में आप कौन होते बोलने वाले? जैसे संतों के बारे में दिया है, चोरी हो रही, डकैती हो रही, तो आपको क्या लेना, आप भजन करो, आप कुटिया में रहो, नहीं तो आपको भी मार दिया जाएगा। इस प्रकार की धमकी हम लोग के आ रहे हैं। परंतु हम सरकार को भी ये बात बताना चाहते हैं, हम भी देख रहे हैं कि वास्तविकता, हम लोग भी नागा हैं, हमारे नागाएं में खुफिया विभाग होती है, वो भी जानकारी लेती है, हम भी इसको छानबीन करने में लगे हैं। यदि अगर सच्चाई जो भी होगा उसको खुलासा किया जाएगा।
शिकायत की गई है आपके द्वारा जो धमकी?
अभी हमने इसलिए शिकायत नहीं की गई है कि हम पहले देखें, तय तक पहुंचे कि ये क्या है, उसके बाद शिकायत भी करेंगे, इसके ऊपर हम कोई ना कोई कार्रवाई भी करेंगे।
कोई इंटरनेशनल नंबर से कॉल आती है, व्हाट्सएप कॉल?
इंटरनेशनल को बनाता है जिसमें नंबर भी नहीं होता है, उससे अगर कॉरिडोर में डालो तो उसका कोई नंबर दिखता नहीं है। वहाँ से धमकी आता है कि महाराज ख्याल करना, अपने ज़िंदगी के दिन चंद दिन है, दिन गिन लो, ज़्यादा नेतागिरी मत करो, ज़्यादा समाज में मत खड़े हो जाओ, ज़्यादा समाज में मत आओ। इस प्रकार की धमकियाँ जो आ रही हैं, इसका मतलब है कहीं ना कहीं असामाजिक तत्व जो है बहुत शीघ्रता से बढ़ रहा है उत्तराखंड में। हम सरकार से निवेदन करते हैं कि हम सबकी सुरक्षा का उत्तरदायित्व तो सरकार के ऊपर है।
भू माफिया, लैंड माफिया, ये सब बढ़ रहे हैं। उत्तराखंड जब से बना है, उत्तराखंड राज्य में हमें क्या सुविधा मिली, व्यापारियों को क्या सुविधा मिली, ये तय करे सरकार। सरकार होश में आए, सरकार अपनी आंखें खोले। रात दिन की घटना ये दुखदाई घटना है। और Haridwar धर्म की नगरी, जो राजधानी कही संत समाज मायापुरी, मायापुरी क्या है इसको समझिए। आज संत अपने आप को ठका हुआ महसूस कर रहा, हिंदूवादी सरकार है, लेकिन क्राइम कितना बढ़ रहा है इसके ऊपर लगाम कौन लगाएगा? ये मुख्यमंत्री को जागना होगा, बाबा योगी जैसा यहाँ एक फॉलोवर लाना होगा।
सर यो, योगी जैसा कोई मुख्यमंत्री देखना चाहें विकल्प के तौर पे तो कौन सा चेहरा देखेंगे?
देखो चेहरा तो ये सरकार फैसला करती है, लेकिन कट्टर जिसमें क्षमता हो निर्णय लेने की, ऐसा मुख्यमंत्री हमें चाहिए। ऐसा मुख्यमंत्री नहीं चाहिए जो कुर्सी से अलावा दूसरा नहीं चाहता। माफियाओं का जो राज उत्तराखंड में बढ़ रहा है, ये आप देख ले 2002 से लगातार कितनी घटना घट चुकी हैं, उस पर प्रकाश डालिए। डकैती खुलेआम बीच मार्केट के अंदर हुई है, कौन जिम्मेदार है इसका? तत्काल यहाँ के जो अधिकारी जिम्मेदार थे उनको सस्पेंड होना चाहिए था, जो अपनी भूमिका से भाग रहे हैं। आज 7 दिन हो गए, चिंता बनती। उस परिवार के साथ कुछ घटना घट के कौन जिम्मेदार देगा? माननीय मुख्यमंत्री जी देंगे क्या यहाँ के प्रशासन अधिकारी देंगे? वो परिवार सदमे में है। भाई साहब, किसी के पचास हजार की चोरी जाती ना, परिवार को कुछ ना कुछ पीड़ित होता है। ये तो इतनी बड़ी घटना है।
महाराज जी डिजिटल जमाना है, आधुनिक युग है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि चोर हवा में उड़ के चले गए होंगे, तो क्या कार्रवाई हो रही है, क्या आपको आश्वासन दिया गया है?
चिंता, जितना नशा Haridwar में उत्तराखंड में बढ़ रहा है, ये चिंता का सवाल है। मैं सभी से कहता हूं, सभी परिवारों से कहता हूँ, सभी संगठनों से कहता हूँ कि इस मैक का नशा, ये भू नशा, भू माफियाओं का नशा जो बढ़ता हुआ जा रहा है इस उत्तराखंड में, ये हमारे लिए दुर्भाग्य है। शासन प्रशासन हर गली हर मोहल्ले में स्मैक शराब खुलेआम बिक रही, इसकी जवाबदेही कौन तय करेगा? ये प्रशासन अधिकारियों का काम है कि हम अगर ये कहें जनता का अपने हाथ में कानून लो, हम लेने को तैयार, हम बताएंगे कैसे हम माफिया राज करते हैं। हमें तो जागना होगा। और आज संत समाज जिस रूप से यहाँ आया है, अगर ये 24 घंटे के अंदर घोटाला, ये डकैती का मामला खुलासा नहीं करते तो परसों को संत समाज सड़कों पर उतरेगा। फिर जवाब यहाँ के मुख्यमंत्री देंगे क्या यहाँ के प्रशासन अधिकारी देंगे जो जिम्मेदार हैं।
स्वामी जी, देवभूमि उत्तराखंड में शराब बिकना क्या बहुत अनिवार्य है, जरूरी है?
देखो, देवभूमि ये सरकार का है। अवैध शराब, अवैध शराब जो यहाँ, ये मैं सवाल तो यही है ना, किसके एजेंडे के नीचे पीछे जा रही है, किसका आशीर्वाद है, ये नाम आगे होने चाहिए।
वैध शराब भी क्यों बेची जाए? देवभूमि उत्तराखंड है। तो आप समर्थन करते हैं कि जो वैध अवैध दोनों तरह की शराब की पूर्ण रूप से।
भाई देवभूमि का उत्तराखंड हरिद्वार का बाईलोज है, छह किलोमीटर तक कोई नशा नहीं बिक सकता। उसके बावजूद यहाँ के नेताओं द्वारा, यहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा ये काम चल रहा है धड़ल्ले से। आप बताओ क्या लेना चाहते हो, फोन करो सब जा जाएगी। वे पनप रहे हैं और हम व्यापारी ठग रहे हैं, ये काम हो रहा है। हम ठगे जा रहे हैं हर जगह। जीएसटी देने के बाद भी हमारी दुकानों की, हमारे आश्रमों की, हमारी महिलाओं की सुरक्षा नहीं है। इससे बड़ा दुर्भाग्य नहीं इस देवभूमि का।
स्वामी जी, पिछले कुछ दिनों में देखा गया गौकशी के मामले भी बढ़े हैं जनपद हरिद्वार में, क्या कहना चाहेंगे?
देखो, गौ हमारी माँ है, गौ को हम माँ के रूप में पूजते हैं, लेकिन जो गौ कसी करते हैं, ये जो उत्तराखंड देवभूमि है, ये देवताओं के नाम से जानी जाती है और गौ हमारी पूजनीय है। इनको जो काटते हैं वो वास्तव में गलत है।
क्या सज़ा होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा?
देखो, सजा ये जब भी क्राइम रुकेगा आप सरेआम चौराहे पे गोली मारोगे, लेकिन सच्चाई होनी चाहिए कि गौ कसी कर रहा क्या नहीं। आप किसी को भी मारोगे, निर्दोष को पीटोगे, वो गलत है, उसका समर्थन मैं नहीं करता।
हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर विशाल गर्ग जी, जो अभी जो धरना हुआ है, जो आक्रोश था, पूरा पूरा आयोजक यही थे इसके। सर, क्या कहना चाहेंगे, किसका फेलियर मानते हैं ये?
देखिए, आज का जो धरना हुआ है उसका आयोजक मैं एक अकेला नहीं था, उसके अंदर सभी व्यापारिक संगठन, सभी सामाजिक और धार्मिक संगठन इस कार्यक्रम के लिए आज यहाँ एकजुट हुए थे। देखिए, पिछले रविवार को डेढ़ बजे करीब ये डकैती पड़ी थी और आज इस घटना को सात दिन करीब करीब होने जा रहे हैं। सभी व्यापारियों में, सभी सामाजिक लोगों में, सभी जनों में ये आक्रोश था कि आज तक इस घटना का खुलासा नहीं हुआ है। इसीलिए सभी लोग जो है वो आज यहाँ पे एकत्रित हुए। सभी लोगों ने अपना विरोध प्रदर्शन जाहिर किया। शासन को लेके, प्रशासन को लेके सभी की एक ही मांग है कि वो जो डकैत जो यहाँ से सारा सामान लूट कर भागे, जो शहर के भरे बाजार से, शहर के दिल से इतनी बड़ी डकैती करके भागे, आज वो पुलिस के चंगुल से बाहर हैं, तो जल्द से जल्द पुलिस प्रशासन उनको पकड़े और जल्द से जल्द उनको सलाखों के पीछे भेजने का काम करे। और उसके अलावा जो सबसे बड़ी हमारी मांग है कि जो माल है उसकी रिकवरी जो है वो पूरी तरह से होनी चाहिए। इस चीज़ को लेकर भी आज सभी व्यापारी यहाँ पे एकत्रित हुए थे।
सर, देखा जाए तो आधुनिकीकरण का युग है, डिजिटल युग है, हर जगह सीसीटीवी की सर्विलांस है, तो ऐसे में इतना डिले क्यों हो रहा है? छः से सात दिन हो गए हैं अभी, किसको जिम्मेदार मानते हैं इसके लिए?
देखिए, मैं तो लगातार एसपी सिटी से सभी पुलिस के प्रशासनिक, सभी शासनिक अधिकारियों से, सभी अफसरों से लगातार संपर्क में हूँ। सब लगातार आश्वासन दे रहे हैं। आज यहाँ पे सीओ मैडम आई, उन्होंने भी यही आश्वासन दिया कि हम जल्द से जल्द इस घटना को क्रैक करेंगे, इस घटना का खुलासा करेंगे। लेकिन क्या कारण है कि आज छः दिन बीतने के बाद पुलिस के हाथ खाली है, जबकि एसएसपी महोदय दो दिन का समय यहाँ से मांग कर गए थे। उन्होंने कहा था कि दो दिन के अंदर हम इस घटना का खुलासा कर देंगे, लेकिन आज इतने दिन बीतने के बाद आज छठा दिन पूरा होने जा रहा है, सातवां दिन हो गया है, आज शनिवार हो गया है, रविवार की ये घटना है और सभी व्यापारियों में बहुत आक्रोश है। देखिए, त्योहारों का सीज़न है, वो व्यापारी भाई जिसकी दुकान खाली हो गई है, इतने महंगे किराए की दुकान है, उसका महीने का खर्च कैसे पूरा होगा, कैसे वो अपनी आजीविका चलाएगा, वो मानसिक रूप से बहुत प्रताड़ित है। सभी से यही मांग है कि जल्द से जल्द उसको पकड़कर अपराधियों को सलाखों के पीछे और माल को दुकानदार की दुकान के अंदर डालने का कष्ट करें।
सर, देहरादून देखा जाए या अभी Haridwar भी इससे अछूता नहीं रहा है, तो बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, उत्तराखंड देवभूमि कहा गया है, तो ऐसे भविष्य में ऐसी घटनाएं ना हो, पहले से ही रोकथाम की जाए, तो उसके लिए क्या उपाय करने जरूरी हैं?
देखिए, डीजीपी साहब अभिनव जी हमारे यहाँ पे एसएसपी रहे हैं और उनकी कार्यशैली को हम सबने बहुत पास से देखा है। मुझे पूरा विश्वास है क्योंकि कहीं ना कहीं सीमांत प्रदेशों से ये लुटेरे, ये चैन स्नेचर, ये अपराधी जो हैं वो उत्तराखंड में घुसने का काम कर रहे हैं। हमारा जो प्रदेश है बहुत ही शांतिप्रिय प्रदेश है, यहाँ के लोग बहुत शांत हैं, लेकिन जिस तरह से कुछ दिनों से ये अपराध का अड्डा बन गया है, मैं अपने डीजीपी अभिनव जी से कहना चाहूँगा कि ऐसे अपराधियों का एनकाउंटर करें, चाहे कुछ भी करें, हमें अपना प्रदेश अपराध मुक्त चाहिए, क्योंकि यहाँ पे पुष्कर सिंह धामी जी की सरकार है। वो धामी जी जो हमेशा तत्पर रहते हैं, नए कानून बनाने हों चाहे शासन प्रशासन पे शिकंजा कसना हो, उन्होंने भी इस चीज़ की बैठक ली है। और मैं चाहूँगा कि अपराधी पकड़े ना जाएं, अपराधी सीधा ऊपर जाएं और जो माल है वो दुकानदार की दुकान के अंदर जाए।
अभी हमारे साथ मौजूद हैं हरिजीत सिंह जी। सर, क्या कहना चाहेंगे? व्यापारी वर्ग परेशान है, सरकार आपकी है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, वास्तव में ये बड़ा दुखद विषय है कि अभी तक खुलासा नहीं हो पाया, लेकिन हमें अपने प्रशासन पे, शासन पे पूर्ण विश्वास है और जिस प्रकार से हमारी पूर्व में भी वार्तालाप सभी लोगों से हो रही है, हमें लगता है कि आने वाले एक दो दिन के अंदर इसका खुलासा होगा। लेकिन मैं व्यापारियों की तरफ से ये मांग करता हूँ प्रशासन से, शासन से कि खुलासे के साथ साथ सौ परसेंट रिकवरी हमें चाहिए, रिकवरी भी होनी चाहिए और जो आरोपी हैं उनको इस प्रकार की सज़ा चौराहे के बीच में मिलनी चाहिए कि आगे से कोई भी आरोपी अगर इस प्रकार की घटना करे तो उसे सौ बार सोचना पड़े।
इससे पहले दो दिन का आश्वासन दिया, अभी छः से सात दिन हो गए हैं। क्या लगता है कहाँ ढीला ढीला ढाला रवैया अपनाया जा रहा है, किसको जिम्मेदार मानते हैं?
देखिए, मेरे को लगता है कि इन सभी जो प्रकरण इस प्रकार के होते हैं ये बड़े ही महत्वपूर्ण जो है होते हैं। इसमें स्वयं मुख्यमंत्री जी ने भी हमारे संज्ञान लिया है और मैं समझता हूँ कि शासन प्रशासन इसमें खुलासे की ओर है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका खुलासा तभी करा जाता है जब विधिवत रूप से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं, क्योंकि सारे सबूत और सुराग अगर पहले ही सबके सामने आ जाएं तो कहीं ना कहीं जो तथ्य होते हैं उन पे कहीं ना कहीं भटकने का या कहीं ना कहीं उन्हें खुलासे से पहले अगर रिलीज़ कर दिया जाए तो कहीं ना कहीं केस पे फ़र्क पड़ता है। तो इसलिए मैं हरिद्वार की जनता से भी ये अनुरोध करता हूँ कि जहाँ इतना आपने समय दिया है वहाँ एक और दो दिन का और समय दें। मेरे को पूर्ण विश्वास है कि 100 परसेंट रिकवरी के साथ हमारे हरिद्वार के कप्तान साहब इसका खुलासा करेंगे।
सर, ज्ञापन की बात कर ली जाए तो ज्ञापन में मुख्य मांगे क्या हैं? कोई सस्पेंशन की मांग भी है किसी टीम की, किसी तरह की?
देखिए, जब कोई व्यक्ति चोरी करता है तो उसका पकड़ा जाना ये एक प्रशासन के लिए आगे सहयोग करने वाली बात होती है। अब इसमें ज्ञापन हमने कई व्यापार मंडलों ने अपने अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे दिए हैं। हमने सिर्फ एक ही बात कही है कि इस घटना का खुलासा हर हाल में हरिद्वार का प्रत्येक व्यापारी चाहता है और वो होना चाहिए और तत्काल प्रभाव से होना चाहिए और खुलासा ही नहीं होना चाहिए, साथ के साथ उसकी 100 परसेंट रिकवरी होनी चाहिए। ये हमारी प्रथम मांग है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। अभी हमारे साथ मौजूद हैं अमन गर्ग जी। सर, क्या कहना चाहेंगे कि जो देवभूमि उत्तराखंड में बार बार पुनरावृत्ति हो रही है इस तरह की घटनाओं की, क्या कहना चाहेंगे?
निश्चित रूप से पिछले छः दिन पहले हरिद्वार के बीचों बीच डकैती हुई और डकैत बेखौफ होकर इस हरिद्वार से निकले। उसके दो दिन बाद चैन स्नैचिंग की घटना होती है। कल पुलिस द्वारा वो चैन स्नैचिंग की घटना का खुलासा किया जाता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना चाहते हैं कि वो चैन स्नैचिंग की घटना झूठी खोली जाती है। उस महिला का साफ कहना है कि मेरा झुमका नहीं टूटा, मेरी चेन टूटी थी। और उसके बाद कल रात में टोल प्लाजा पे एक व्यापारी साथी के साथ हमारे फिर चेन तोड़ने की घटना घटती है। निश्चित रूप से पुलिस असक्षम साबित हो रही है। पुलिस के सामने बदमाश बेखौफ हो चुके हैं। कहीं पुलिस की मिली भगत तो नहीं है।
क्योंकि बिना पुलिस की मिली भगत के इतना दुस्साहस बदमाश या कोई भी क्या नाम है अपराधी नहीं कर सकता। और हम साफ कहना चाहते हैं कि ये जो घटना घटी है, जो डकैती की घटना घटी है, इसमें एक परसेप्शन लोगों का रहता है और नेताओं का रहता है कि दो करोड़ पुलिस के, दो करोड़ डकैत के और एक करोड़ व्यापारी का। तो हम कहना चाहते हैं अगर शत प्रतिशत रिकवरी नहीं हुई तो हम ये आंदोलन को यहीं तक सीमित नहीं रखेंगे। ये विधानसभा में भी गूंजेगा और ये देश की संसद में भी गूंजेगा।
सर, आपके जो ज्वालापुर के जो हैं जो विधायक हैं रवि बहादुर जी, उन्होंने भी विधानसभा में मुद्दा उठाया कि जो पुलिस है, उत्तराखंड पुलिस, वो अपने जो मुख्य कार्य उनको छोड़ के निजी कार्यों में व्यस्त है। क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, पुलिस की कार्यप्रणाली से तो यही लगता है। आज शराब कहाँ नहीं बिक रही, हरिद्वार मद्य निषेध क्षेत्र है, लेकिन आप हर की पैड़ी पे शराब ले सकते हैं। आप स्मैक उपलब्ध हो सकती है, हर दो नंबर के काम हो रहे हैं, लेकिन दो नंबर वाले पकड़े नहीं जा रहे, क्योंकि दो नंबर वालों को संरक्षण पुलिस का है, इसलिए नहीं पकड़े जा रहे।
सर, क्या कार्रवाई की मांग करते हैं इस पूरे प्रकरण में?
जल्द से जल्द डकैती का खुलासा हो और रिकवरी शत प्रतिशत हो, नहीं तो ये आंदोलन बदस्तूर जारी रहेगा।
सर, इस तरह की जो घटनाएं हैं उत्तराखंड में, देवभूमि उत्तराखंड कहा गया है, दोबारा ना हो तो उसके लिए क्या हमें प्रयास करने की क्या?
इसके लिए पुलिस को नज़ीर पेश करनी पड़ेगी, बदमाशों में वो खौफ डालना पड़ेगा जिसके वो लायक हैं, नहीं तो ये घटनाएं घटती रहेंगी। और पुलिस के जो बयान आ रहे हैं कि महिलाएं ग्रुप में जाएं घूमने, इससे लगता है कि पुलिस कमज़ोर बयान दे रही है। पुलिस निडर होके बयान दे, पुलिस अपराधियों में खौफ डालने के लिए, अपराधियों में भय पैदा करने के लिए अगर कार्रवाई करेगी तो निश्चित रूप से अपराधियों में भय भी होगा और अपराधियों में क्या नाम है इस दुस्साहस को करने की पुनरावृत्ति नहीं होगी।
सर, डिजिटल युग है, कहीं ना कहीं कैमरे भी लगे रहते हैं, हर जगह कैमरे की रहती है, सर्विलांस रहती है, तो कितना मुश्किल है पकड़ना पुलिस के लिए या कितना आसान है?
ज़्यादा आसान है, जब टेक्नोलॉजी का ज़माना है तो क्या नाम है ये तो ज़्यादा आसान है। उसके बाद भी छः दिन बाद पुलिस के हाथ खाली हैं, ये दिखाता है कि पुलिस असक्षम साबित हो रही है। और इसके कारण व्यापारी अपने आप को, महिलाएं अपने आप को, हरिद्वार के संत समाज आज लोगों के बीच में उतरना पड़ा है, तो उन ये लोगों में भय का माहौल भी है और आक्रोश का माहौल भी है। इस भय के माहौल को आक्रोश में तब्दील ना होने दें, इससे पहले इस घटना का खुलासा कर देना चाहिए।
भैया, ये जो डकैती हुई है एक सितंबर को श्री बालाजी ज्वेलर्स में, ये मेरे सगे बहन हुई हैं, ये मेरी सगी बहन जी हैं।
और क्या कहते हैं आप, मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक व्यापारी कैसे दिन रात करके अपना व्यापार खड़ा करता है और ऐसे कोई मुंह उठा के जो है दिन रात दिन दहाड़े जो है वो आता है और आगे डकैती को अंजाम दे जाता है। कितनी गलत बात है। मैंने प्रशासन की एक सबसे बड़ी लापरवाही ये देखी है इतने सालों में कि यहाँ पे Haridwar में इतने सारे वाहन ऐसे चल रहे हैं जिनमें नंबर प्लेट नहीं है, ये कुछ नहीं करते कहने के बावजूद भी। ऐसे एचआर की या यूपी की हरियाणा साइड की गाड़ियाँ चल रही हैं, वो चोरी की गाड़ियाँ भी चल रही है तो कुछ नहीं करते लोग। इनको चालान काटना तो बहुत याद रहता है, डंडा मारना तो बहुत याद रहता है, पर जो इनका मेन कर्तव्य है उससे ये क्या कहते हैं कहीं ना कहीं जो है दूर है बहुत ज़्यादा। और सबसे बड़ी बात है, आज आप ये देखिए शंकर आश्रम में पता चला मेरे को भी किसी के माध्यम से कि शंकर आश्रम में ये आके ठहरे थे तीन दिन तक, और उसके बाद वहाँ पे जो है सबसे बड़ी लापरवाही ये हुई कि इनकी जो आईडीज़ थी वो नहीं मांगी गई और जो उन्होंने नंबर लिखवाए वो भी कहीं ना कहीं फेक पता चले हैं मुझे। दूसरी बात है, सारी जगह जहाँ जहाँ सीसीटीवी कैमरे रखे हुए हैं, दिन दहाड़े ये जो है अपना हाथ हिलाते हुए और बंदूक तानते हुए जा रहे हैं, तब भी प्रशासन ने कुछ नहीं किया अब तक। और जो नहर के पास जो ये निकले पटरी के थ्रू, वहाँ पर भी अगर आप कभी जाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ लापरवाही कि वहाँ पर कोई चेक पोस्ट या कोई चेकिंग नहीं है। तो ऐसे तो आगे भी ये घटनाएं जो है वारदात होती रहेंगी। तो मैं चाहता हूँ कि जगह जगह पर जो है पुलिस प्रशासन जो है अपनी कार्रवाई जो है कैडी रखे, सबकी चेकिंग करे प्रॉपर तरीके से। और आज एक सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि कल को अगर इनकी दुकान पे दोबारा से कोई कस्टमर बन के आता है तो उसकी क्या गारंटी है कि वो कस्टमर है या डकैत है। तो आप इसके लिए हमारे को जो है कोई ऐसा ठोस वो दीजिए, क्या कहते हैं, जिससे आश्वासन कि जिससे कल को जो है हम लोग सेफ रहें। क्योंकि ऐसे तो हम लोग अभी इस, इस, चैन स्केचिंग का मुद्दा सामने आया, वो लेडी जो थी वो सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए निकली, उसके साथ घटना होती है और क्या कहते हैं फायरिंग भी की गई है। और पता चला है अभी एक दिन पहले ही कि क्या कहते हैं उसको जो दिखाया गया वो उसका सामान ही नहीं निकला। वो कहती है ना तो ये मेरी चैन है और ना ही ये वो बंदा है जिसको मेरे सामने ला के खड़ा किया है। तो ये कितनी शर्मनाक बात है। और मैं साधु संत का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि वो लोग हमारे दुख में आके खड़े हुए हैं। मेरी बहन का बहुत बुरी स्थिति है, मेरे भांजा भांजी का फ्यूचर दाव पे लग गया है। मेरी आप सभी से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि इसमें जल्द से जल्द कार्रवाई करें और डकैतों को पकड़ें। और सबसे बड़ी बात है जो जो आपका आ, उनका माल जो गया है वो उनको मिल जाए, क्योंकि आप मानेंगे नहीं वो बिल्कुल सड़क पे आ गए हैं। कैसे तैसे करके उन्होंने ये शोरूम खड़ा किया था। मेरी आप सबसे अनुरोध है कि प्लीज़ इसमें मदद करें हमारी।
क्या खुलासे के लिए आश्वासन कब तक दिया है कि कब तक खुलासा हो जाएगा?
उन्होंने तो ये बात बोली है अभी, क्या कहते हैं आपका नताशा जी ने जो सीओ थी, उन्होंने कहा कि दो दिन के अंदर हमारा प्रयास पूरा है। ऐसे तो उन्होंने बड़े बड़े वादे किए थे कि हम चौबीस घंटे में क्या कहते हैं इसका पता लगा देंगे, पर चौबीस घंटे तो बहुत दूर की बात है। यहाँ तो आज सातवां दिन हो गया है पूरा की पूरा, और तब भी इनके हाथ में नॉट इवन सिंगल कोई सबूत नहीं है। मतलब हम लोग क्राइम पेट्रोल सावधान इंडिया देखते हैं, देखते हैं क्या कहते हैं कि कैसे लोग काम करते हैं। अगर ये चाहें अपनी पे आए ना तो इनके लिए बाएं हाथ का खेल है, पर पता नहीं क्यों प्रशासन इतनी ढीली पड़ी हुई है।
सर, जिम्मेदार किसको मान रहे हैं इसके लिए आप?
भैया मैं इसको तो बिल्कुल सौ मीटर की दूरी पे ही चेक पोस्ट है, तो कहीं ना कहीं देखो लापरवाही तो बहुत तगड़ी पुलिस प्रशासन की है कि वो दिन दहाड़े देखो तीन दिन पहले यहाँ पर आके रह रहे हैं मज़े से, और कार्रवाई मतलब इतनी बड़ी उसको घटना को अंजाम दिया उन्होंने दिन दहाड़े, तो कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन की लापरवाही है कि ऐसे वो कैसे Haridwar में घुस गए, जो Haridwar हरि की नगरी है, भगवान की नगरी है।
ये थे अंकित बंसल जी, जो अभी जहाँ चोरी हुई है रिश्तेदार बताए जा रहे हैं अपने, और देख सकते हैं कितने व्यथित मन हैं, कह रहे हैं कि भविष्य दाव पे लग गया, पूरी जमा पूंजी मतलब इकट्ठी करके पूरा साम्राज्य अपना ये खड़ा किया था, पाई पाई जोड़ के। और अभी लगभग बता रहे हैं कि पाँच करोड़ की यह है कि रिकवरी होनी है और अभी पुलिस के हाथ खाली हैं। आप इस खबर के बारे में क्या बोलते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देखते रहिए the Newswala network. धन्यवाद।